थर्मोकोल। पॉलीस्टाइरीन के द्रव रूप को 100 डिग्री सेल्सियस पर उबाला जाता है। जब ठंडा हो जाता है, वो ठोस बन जाता है। जब इसे ढांचे में डाला जाता है, तब हम उसे मनचाहा आकार दे सकते हैं। ये आघात शोषक होता है, इसलिए इसका उपयोग नाजुक वस्तुओं को सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है। क्या आप बता सकते हैं कि थर्माकोल का उपयोग कहां-कहां किया जाता है? क्या आप इसकी एक सूची बना सकते हैं? हानिकारक परिणाम। एक, स्टाइरिन से कैंसर हो सकता है। यदि थर्मोकोल का लगातार संसर्ग होता रहे तो इससे ब्लड कैंसर और लिम्फोमा जैसी बीमारियाँ होने का खतरा होता है। दो, चूँकि इसका जैविक रूप से विघटन नहीं होता है, इसलिए इसे जलाया जाता है। पर जलन की इस प्रक्रिया में जिस वायु का निर्माण होता है वो विषैला होता है। तीन, कार्यक्रमों के दौरान हम थर्माकोल से बनाए कप, गिलास और प्लेटें इस्तेमाल करते हैं। यदि इनमें हम गर्म खाना परोसें तो उस खाने के साथ कुछ मात्रा में स्टाइरीन हमारे पेट में जाता है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। चार, वे जो हमेशा थर्माकोल के साथ संपर्क में आते हैं उन्हें आंखों, श्वसन नलिका, त्वचा और पचन संबंधी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। स्टाइरीन के कारण गर्भवती महिला का गर्भपात होने की संभावना भी होती है। द्रव रूप के स्टाइरीन के कारण त्वचा झुलसने का खतरा होता है। कांच। हम कांच का उपयोग विभिन्न प्रकार की वस्तुओं के बनाने के लिए करते हैं, परंतु मानव द्वारा कांच की खोज अचानक से ही हुई थी। कुछ फेनिशियन व्यापारी एक बार रेगिस्तान से होकर जा रहे थे। इन व्यापारियों ने रेगिस्तान की रेत पर खाना बनाते समय बर्तनों को आधार देने के लिए चूने के पत्थर का उपयोग किया। अपने दोपहर का खाना खत्म करने के बाद जब उन्होंने बर्तनों को वहां से हटाया तो उन्हें वहां पर कुछ पारदर्शी वस्तु दिखाई दी। उन्होंने सोचा कि जब रेत और चूने के पत्थर को एक साथ गर्म किया तब यह तैयार हुआ होगा। इसके उपरांत कांच के निर्माण की प्रक्रिया का विकास हुआ। सिलिका और सिलिकेट को मिलाकर एक नाजुक या भंगुर लेकिन सख्त पदार्थ निर्माण हुआ, जिसे कांच कहा गया। कांच में सिलिका, जिसे SiO2 कहा जाता है, उसके और अन्य घटकों के अनुपात के आधार पर कांच के विभिन्न प्रकार होते हैं। एक, सोडा लाइम कांच, दो, बोरोसिलिकेट कांच, तीन, सिलिका कांच, चार, अल्कली सिलिकेट कांच। कांच के द्रव में कुछ पदार्थों को मिलाकर हम कांच को भिन्न भिन्न रंग भी दे सकते हैं। कांच का निर्माण, रेत, सोडा, चूने का पत्थर और थोड़ी मात्रा में मैग्नीशियम ऑक्साइड को एक साथ मिलाकर उन्हें एक फर्नेस में 1700 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। कम तापमान में इस मिश्रण को पिघलाने के लिए इसमें फेंके हुए कांच के टुकड़ों को डाला जाता है। इस प्रकार यह मिश्रण अब लगभग 850 डिग्री सेल्सियस पर पिघलना शुरू हो जाता है। इसके उपरांत इस मिश्रण को 1500 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है और फिर एकदम से उसे ठंडा किया जाता है। इसी कारण कैलासीय रूप प्राप्त करने की अपेक्षा ये एक पारदर्शी पदार्थ का रूप लेता है, जिसे सोडा लाइम कांच कहते हैं। गुणधर्म, गर्म करने के बाद ये नरम बन जाता है और उसे हम मनचाहा आकार भी दे सकते हैं। दो, कांच की चौड़ाई उसमें जो घटक होते हैं उसके आधार पर होती है। तीन, ये उष्णता का मंद चालक है, इसी कारण यदि हमने उसे तुरंत गर्म किया या तुरंत ठंडा किया तो वो टूट जाता है। चार, चूंकि यह विद्युत का सुचालक होता है इसलिए इसका उपयोग विद्युत उपकरणों में भी होता है। पांच, ये पारदर्शी होता है, अतः इसके द्वारा बड़ी मात्रा में प्रकाश परावर्तित होता है। पर यदि कांच में क्रोमियम, वैनेडियम, आयन ऑक्साइड को मिला दें तो वो बड़ी मात्रा में प्रकाश को अवशोषित करता है। कांच के प्रकार और उनके उपयोग। घटक, गुणधर्म, उपयोग। सिलिका कांच, सिलिका इस्तेमाल होती है, उष्णता देने पर कम प्रसरित होता है, आम्ल या क्षारक का कोई प्रभाव नहीं होता है। प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाले उपकरणों के निर्माण के लिए बोरोसिलिकेट कांच, रेत, soda, boric oxide, aluminium oxide. दवाइयों का कोई प्रभाव नहीं होता। दवाई निर्माण उद्योग में उपयोग होता है। अल्कली सिलिकेट कांच, रेत और सोडा का मिश्रण, इस पर पानी का कोई प्रभाव नहीं होता है, इसी कारण इसे पानी का कांच भी कहा जाता है। अग्नि प्रतिरोधक कपड़ों को तैयार करते समय उन पर जल कांच की एक परत चढ़ाई जाती है। सीसा युक्त कांच, रेत, सोडा, लाइम, लीड ऑक्साइड, ये पारदर्शी होता है। इलेक्ट्रिक बल्ब और ट्यूबलाइट बनाने के लिए। प्रकाशीय कांच, रेत, सोडा, बेरियम ऑक्साइड, बोरोन, ये शुद्ध कांच है। चश्मा बनाने के लिए, सूक्ष्मदर्शी, दूरबीन इत्यादि बनाने के लिए। रंगीन कांच, सोडा लाइम कांच में विशिष्ट धातुओं में ऑक्साइड मिलाया जाता है। वो नीला, हरा, लाल और पीले रंग का होता है। सजावट की वस्तुओं के लिए उपयोग में आते हैं। तंतुमय कांच, कठोर कांच, समतल कांच, सिलिका मुक्त कांच, ग्लास सिरेमिक, फ्लोराइड सिलिकेट गिलास। चुनौती।
मानव निर्मित और प्राकृतिक पदार्थों को पहचानना। सारांश, कांच के विभिन्न प्रकार होते हैं। एक, सोडा लाइम कांच। दो, बोरोसिलिकेट कांच। तीन, सिलिका कांच। चार, अल्कली सिलिकेट कांच। कांच के द्रव में कुछ पदार्थों को मिलाकर हम कांच को भिन्न भिन्न रंग भी दे सकते हैं।